आज हम पढ़ेंगे इसके बारे में, Coronary Circulation के बारे में, कि Coronary Circulation क्या होती है। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए Coronary Circulation पढ़ने से पहले कि कोरोनरी आर्टरी क्या होती है। कोरोनरी आर्टरी एक ऐसी आर्टरी है जो हमारे Heart को ब्लड सप्लाई करती है। Heart तो पूरी बॉडी को ब्लड सप्लाई करता है, लेकिन Heart को भी तो ब्लड सप्लाई चाहिए अपने फंक्शनिंग करने के लिए। तो हमारे Heart को जो ब्लड सप्लाई करती है वो कौन होती है? Coronary artery. तो इसमें हम पढ़ेंगे Coronary Circulation के बारे में कि Coronary Circulation कैसे होता है और किस किस के थ्रू किया जाता है। सबसे पहले हम पढ़ते हैं इसमें coronary circulation is a circulation, यह एक तरीके का सर्कुलेशन है of blood in the arteries and veins that supply the heart muscles. ये एक टाइप का सर्कुलेशन है जिसमें क्या होता है, ब्लड सप्लाई करते हैं कहाँ पे? Heart मसल्स में। कहाँ पे? Heart मसल्स में, थ्रू the arteries और वेन्स। कहीं भी हमें ब्लड सप्लाई करना है या फिर वहां से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वापस लाना है तो हम किसकी मदद लेंगे? आर्टरीज और वेन्स की। ये होता है। तो इसी तरीके से अगर Heart में ब्लड सप्लाई करना है तो वहां पे भी आर्टरी और वेन्स के थ्रू हम Heart को या Heart की मसल्स को ब्लड सप्लाई करते हैं, जिससे कि वो अपनी प्रॉपर फंक्शनिंग कर सके। उसके बाद coronary artery supply oxygenated blood to the heart muscles, यानी कि क्या करती है कोरोनरी आर्टरी ऑक्सीजनेटेड, यानी कि जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा होती है उस वाले ब्लड को सप्लाई करती है, क्योंकि हमारे किसी भी बॉडी टिश्यू को वर्क करने के लिए ऑक्सीजनेटेड ब्लड की जरूरत होती है। तो इसीलिए कोरोनरी आर्टरी वहां पे कौन सा ब्लड सप्लाई करती है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई, जिससे कि हमारा Heart फंक्शनिंग कर सके और बाद में वापस कोरोनरी साइनस के थ्रू हमारे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को वापस लाके कहाँ पे दे दे? राइट एट्रियम में, जो मैंने आपको सर्कुलेशन में बताया था। जिस तरीके से सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा हमारे राइट एट्रियम में आ रही थी, उसी तरीके से हमारे यहाँ पे एक जो आर्टरी होती है उसको हम कहते हैं, या आर्टरी नहीं कह सकते, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आती है जो हमारे यहाँ पे, उसको कहते हैं हम कोरोनरी साइनस। जैसे हमारे फ्रंट साइड है, Heart का ये फ्रंट है, फ्रंट हो गया। अगर बैक साइड में देखेंगे तो बैक साइड में इसी तरीके से हमारा एक साइनस होता है, उसको हम कहते हैं कोरोनरी साइनस। जो क्या करता है, जिस तरीके से ये आर्टरीज है यहाँ पे ब्लड सप्लाई कर रही है, इसी तरीके से सिमिलरली इनके पास एक वेन होती है, ऐसे कार्डियक when जिनको हम बोलते हैं। वो क्या करती है, टोटल डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लाके कहाँ पे कलेक्ट करती है? कोरोनरी साइनस में, और वो ब्लड कहाँ पे जाता है? राइट एट्रियम में ऑक्सीजनेटेड होने के लिए। तो हम क्या पढ़ रहे थे? Coronary circulation. तो Coronary Circulation में बस इतना ही है कि हमारी जो कोरोनरी आर्टरी है वो हमारे Heart को ब्लड प्रोवाइड करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, जिससे कि हमारा Heart प्रॉपर फंक्शनिंग कर सकता है। अगर इस Coronary Circulation में किसी भी तरीके का इंटरप्शन आ जाए, यानी कि कोई भी एबनॉर्मेलिटीज आ जाए, कोई डिजीज कंडीशन अगर हो जाए या कोई भी ब्लॉकेज आ जाए हमारी कोरोनरी आर्टरी में, तो उसकी वजह से हमारे Heart में कई सारी कॉम्प्लिकेशन का सामना करना पड़ सकता है। जैसे मायोकार्डियल इन्फेक्शन, जिसको आम भाषा में Heart अटैक कहते हैं, आप सभी ने सुना होगा या आप सभी इस बारे में जानते होंगे। उसके जैसी कंडीशन यहाँ पे अराइज हो सकती है, जिसकी वजह से हमारा Heart फेल हो सकता है और हमारी तुरंत डेथ हो सकती है। तो इसीलिए हमारी ये किस तरीके से करती है, अब यहाँ पे हमारी अयोटा when होती है, जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें अयोटा ये यहाँ से जा रही है, हमारी पल्मोनरी आर्टरी और ये हमारी सुपीरियर वेना कावा हो गई। इसमें क्या होता है, हमारी यहाँ से ब्लड जैसे हमारा पंप करता है वेंट्रिकल, तो तुरंत अयोटा में ब्लड जाता है, तो उसी से हमारी कोरोनरी आर्टरी अटैच रहती है। जो लेफ्ट साइड होती है उसको हम लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी बोलते हैं, जो राइट साइड होती है उसको राइट कोरोनरी आर्टरी बोलते हैं। ये लेफ्ट साइडेड Heart को सर्कुलेशन प्रोवाइड करती है, यानी कि ब्लड प्रोवाइड करती है, ये राइट Heart को ब्लड प्रोवाइड करती है, चाहे वो एंटीरियर हो चाहे फिर वो पोस्टीरियर हो, वो अलग अलग ब्रांचेस के थ्रू वहां पे ब्लड पहुंचाया जाता है, जिससे कि Heart टिश्यूज को एनर्जी मिल सके, न्यूट्रिशन मिल सके, ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिल सके, जिससे कि वो प्रॉपर फंक्शनिंग कर सके। ये होता है हमारी Coronary Circulation का इतना काम। Okay, thank you.